दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरह से हम हमारे keyboard को Windows 11 में लॉक या फिर अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले मैं मेरा keyboard चालू है या नहीं वो आपको दिखा देता हूँ। तो मैं कुछ टाइप कर लेता हूँ, तो मेरा keyboard अब चालू है। तो मुझे keyboard को लॉक करने के लिए एक की को, keyboard के ऊपर एक की को लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा 8 सेकंड से ज्यादा, तब मेरा keyboard ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। तो वो की कौन सी है, तो वो मैं की दिखा देता हूँ। वो की है ये शिफ्ट की। ये शिफ्ट की मत प्रेस कीजिए, ये शिफ्ट की, इस शिफ्ट की को हमें 8 सेकंड से ज्यादा होल्ड करके रखना है, तो एक मैसेज आएगा। तो मैं इस शिफ्ट की को अब मैं होल्ड करके रखता हूँ 8 सेकंड से ज्यादा, दबा के रखता हूँ 8 सेकंड से ज्यादा, तब मेरे पास एक मैसेज आएगा। एक देखिए बीप साउंड आ गया, उसके बाद मैसेज आ गया। तो मैं इसे मिनिमाइज कर लेता हूँ। तो ये है message, do you want to turn on filter keys, okay, disable the keyboard shortcut, erase of access keyboard settings. तो ये keyboard को बंद कर लेगा। तो क्या करूंगा मैं, यस करूंगा। जैसे यस करूंगा तो देखिए क्या होता है। जैसे मैंने यस किया तो मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर लेता हूँ, कुछ भी नहीं हो रहा, सिर्फ एक आवाज आ रही है लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा। तो अब हमारा keyboard पूरी तरह से लॉक हो चुका है, कोई भी इससे टाइपिंग नहीं कर सकता। तो अब मैं चाहता हूं कि इस keyboard को फिर से अनलॉक करना बहुत ही सिंपल है। तो मैं फिर से एक बार keyboard के ऊपर वही की, मतलब शिफ्ट की, देखिए ये शिफ्ट की, ये वाली शिफ्ट की मत प्रेस कीजिए, इससे कुछ नहीं होगा। ये वाली शिफ्ट की जो आपके keyboard, फिजिकल keyboard के ऊपर होती है, तो उसी के ऊपर आपको प्रेस करना पड़ेगा। तो मैं फिर से एक बार मेरे keyboard के ऊपर जाता हूँ और keyboard के ऊपर शिफ्ट की लॉन्ग प्रेस कर लेता हूँ। तो 8 सेकंड से ज़्यादा प्रेस करनी पड़ेगी आपको, एक बीप का साउंड छोटा सा सुनाई दे रहा होगा। उसके बाद जब बड़ा साउंड आएगा तब ये keyboard अनलॉक हो गया। तो हमारा keyboard अब बड़ा साउंड आ गया, अनलॉक हो चुका है। तो मैं जाऊंगा यहाँ पे, तो मैं फिर से एक बार हाई टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमारा keyboard अनलॉक हो गया। तो दोस्तों ये सिंपल प्रोसेस थी keyboard को लॉक या अनलॉक करने की Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।